तो नमस्कार आज हम आपको मुखातिब कराने जा रहे हैं डालिमा गर्वाल जी से जो बड़ी इंटीरेट डिजाइनर है बरेली शहर की नामचीन हस्ती हैं पर्चे की मौताज नहीं है आपके पती डॉक्टर राजेश अगर्वाल आईयमे के अध्यक्ष रहे हैं जिनके कार आईयमे तमाम कृतिमान और आयाम इस्थापित किये फिर आज हमको मिलवाने जा रहा है डाक्टर डालिमा जी से जो आपको बताएंगी कि महलाओं में ससकती करन का मतलब क्या है किन महिलाओं को ससत कहेंगे महिलाओं को किस तरीके का वातावराण चाहिए किस तरीके का परवेश चाहिए और महिलाएं क्या नहीं कर सकती है सुनिए डालिमा गरवाल की जुवानी जुड़ रही हमारे साथ देखते रही हमारी ये खास रेकोर्ट मैं मिस्स डालिमा गरवालू एक इंटीर डिजाइनर हूँ और पिछले 25 सालों से बरीली शहर में ही मेरा इंटीर डिजाइनिंग की प्रैक्टिस कर रही है मेरा ओफिस रामपुर गारण में है विद्धनीम डालिम इंटीरियर्स और काफी प्रोजेक्स करें हैं मैंने हर तरह तो महिला शहक्तिकरन के लिए मैं यह कहना चाहती हूँ कि यह बहुत ही गलस नोशन समाज में पैदा हो गया है कि हमें करियर बनाना है करियर बेज महिला ही शहक्त होती है यह विद्धरो करना है वही शहक्तिकरन है असल में शहक्तिकरन का मतलब ही नहीं बता है शहक्तिकरन अगर मैं दो लाइनों में कहूं तो यह है कि पहले हमें अपने कर्तव करने हैं, हमें अपने डिसिजन्स लेने की अजादी होना चाहिए, शशक्तिकरन यह है, अब वो अजादी कैसे मेलेगी, पहले हमें अपने आपको स्काबिल बनाना है, पहले हमें उतना कर्मशील होना है हमें उतना गंभीर होना है, अपनी चीजों के प्रती, अपनी नैतिक, दैनिक, जो हमारे काम है, उसके प्रती हमें गंभी होना है, संजीदा होना है, अवेर होना है, नॉलिज डेबलप करनी है, स्किल्स डेबलप करनी है, जब हम ये सब खुद में कर लेंगे, तब हमें वो पता चला हमें इसकाबिल तो है नहीं कि हम अपने डिसिजन्स ले पाएं और शचक्तिकरन के लिए अधिकार सारी चाहिए तो हमारी माता पिता यह हस्बंड जो भी हमारा मेल जो भी हम लोग का धिहान डटने बई जब शादी से पहले पेरेंस होते उसके बाद हस्बंड होते तो वो भी हमें कैसे अजादी दे सकते हैं वो हमें इसकाबिल समझते ही नहीं है तो प्रॉब्लम यह है कि फीमेल यह तो समझी नहीं कि उसे खुद क्या करना है उसने यह समझे शचक्तिकरन क्या है और दूसरी चीज़ क्या है करियर एक हिस्सा होती है महिला का और जो हमार कि अपनी फैमिली नी देखे कि तो भगवान उसे बनाई यही तरहा है कि वो कितनी खुबसूरती से अपनी फैमिली को देख सकते है कोई नी देख सकता है फैमिली के साथ वो करियर भी बहुत खुबसूरती से कर सकती है दूसरी चीज आते है कि हम यह सब कैसे कर सकते है तो य यह नहीं होता है कि हमने क्लास पास कर लियो बहुत अच्छे मांक्स लिया, no, this is not education, this is being literal, education मतलब होती है, हमें time management आना चाहिए, हमें stress management आना चाहिए, में social management आना चाहिए, में emotional management आना चाहिए, बई, अगर मुझसे किसी ने उल्टा बोल दिया, तो मुझे यह आना चाहिए, क मैं से कैसे handle करूँ, मैं अपने उस 24 घंटों कैसे harness करूँ, कैसे manage करूँ, मैं सब कुछ कर सकती हूँ, हर इस्तरी हर कुछ कर सकती है, बट वो management, तो यह सब education का हिस्सा है, education is not about being qualified, अगर मैं वहती करियर में कुछ आगे कर रही हूँ और अपने कोई high qualification ले रखी है, तो it does not mean वो qualification हो गई मेरी, education, holistic development of education का मतलब होता है, and holistic development of an individual, तीसरी चीज में कहना चाहूँगी, जो मैं अपनी भी, मेरी भी एक उमर का तज़र्बा है, अध्यात में कैसी चीज है कि हमें उससे बच्पन से, अगर हम as parents अपने बच्चों में इंकोर्परेट करें, तो उससे आप, बहुत सारी चीजों से बच्चते हो, आपको जिनकी का essence पता होता है, what life is all about, जो कि अप खोदा जा रहा है, तो यह चीज, as parents, अगर यह स्कूलों में इंकोर्परेंस भी घर में अपने बच्चों में इंबाइब करनी है, spirituality, अध्यात्म, बहुत ही खुबसूरत चीज है, आप उससे जिनकी की बहुत सारी चीज़े आप खुदी अचीव कर लेते हो, and it is a step by a process, यह एक दन का नहीं है, इस सालों का एक process है, आज मैं हूँ, आज मैं अपने करियर भी कर रही है, अपने फैमिली भी देख रही हो, और मैं एक multi-dimensional life जीरी हो, मैं एक sports person भी हो, मैं साइ अपने इन-लॉस का उतना ही ध्यान रखते हूं, तो इस सब कैसे कर लिया, एक समझस होता है, सारी चीज़ों, इस एजुकेशन, अध्यात्मन, तो उससे हम बड़ा अची अपनी planning कर लेते हैं, life के और अपने हिसाब से जीते हैं, किसी conflict में ऐसा नहीं किमें किसी conflict में बोदवाजी होना है, तो यह कहना चाहूं, इस शक्तिकरन यह है, पहले आप अपना स्किल्ड डेवलप करें अपने जब आपकी एजुकेशन हो रही हो, उसके बाद आप सब चीज़ पालेंगी, थैंक्यों, ओके